स्वागत है ऑप्ट्यूजर्स पे। तो CUET MA economics entrance exam 2023 के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स है वो डिस्कस करने जा रहे हैं। आपके डेफिसिट डेफिसिट से जो है एक क्वेश्चन एकदम इंपॉर्टेंट है, बनता ही बनता है, चाहे आप यूजीसी नेट में ले लो, चाहे आप जो है CUET MA economics में ले लो, क्योंकि पिछले साल भी इसमें जो है आपके क्वेश्चन आया था। तो आप लोग ये जो है रट लीजिएगा या फिर इसको समझ लेंगे तो भी आपको भूलेगा नहीं, ठीक है। तो जो बजट में डेफिसिट होता है वो कितने तरीके का होता है उसको समझेंगे डिटेल में। तो आप लोग जो है लास्ट तक देख लीजिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, ओके। आप हमारे टॉपर्स बैच को भी ज्वाइन कर सकते हैं for CUET MA economics, जिसमें कि आपको live lectures, recorded lecture, revision classes, ठीक है, टेस्ट सीरीज़। टेस्ट सीरीज़ में दो पार्ट्स है आपके, सिक्सटी प्लस सीरीज टेस्ट सीरीज़ जो कि आपके सिलेबस बेस्ड टॉपिक वाइज होने वाला है, ठीक है, टॉपिक वाइज मिलेगा आपको। और याद रखिएगा कि टेन प्लस टेस्ट सीरीज़ जो कि एग्ज़ाम बेस्ड होता है, जैसे सी यू टी आपका एग्ज़ाम कंडक्ट होता है वैसे होगा, उसमें पार्ट ए जिसमें कि आप देखते हैं कि ट्वेंटी फाइव वाला भी क्वेश्चन इंक्लूडेड होगा, और बी जिसमें कि आपके स्पेसिफिक सेवेंटी फाइव इकोनॉमिक्स से रिलेटेड होगा। तो ये आपको टेन प्लस दिया जाएगा जो कि फुल फ्लेज्ड जैसे एग्ज़ाम मोड में होता है उसी तरीके से आपका हमारे ऐप पे कंडक्ट करवाया जाएगा। अगर हम बात करें और क्या दिया जा रहा है, तो यहाँ पर doubt clearance session, marathon session. हम लास्ट टाइम जब एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाला होता है दस पंद्रह दिन पहले ही हम लोग स्टार्ट कर देते हैं आपके जो है दो दो तीन तीन घंटे का आपका मैराथन, आपके सारे जो है टॉपिक को कवर करने की कोशिश करते हैं, और रिवीजन सेशन जो है वन मंथ पहले स्टार्ट हो जाता है। तो ये सारे जो है पर्क्स आपको इस कोर्स के दौरान मिलेंगे। तो आप लोग जो है इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं। हमारा सेकेंड बैच जो है स्टार्ट हो चुका है, आपके ट्वेंटी फर्स्ट से यहाँ पर जो है क्लासेस रन भी करने लगेंगी, तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। और पिछला हमारा जो सिलेक्शन रेट रहा है वो हंड्रेड परसेंट था, और बहुत सारे बच्चे हमारे J N U, S C U, B H U में भी जो है सेलेक्ट हुए। और ऑल इंडिया रैंक वन आपका जो है हमारे टेस्ट सीरीज़ बैच से, जो कि हमने ये सिक्सटी प्लस जो टेस्ट सीरीज़ दिया था उससे आया था, ठीक है। तो आप जो है ज्वाइन कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट ज़रूर से कर लीजिएगा। अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसको, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। आपके फर्दर जो है क्वेरीज़ को वहाँ पर रिजॉल्व किया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे टॉपिक को। तो हम बात करें कि बजट जो होता है, बजट में बेसिकली आपका बजटरी डेफिसिट, जो बजट में डेफिसिट होते हैं वो तीन तरीके के होते हैं। एक आपका होता है रेवेन्यू डेफिसिट, ठीक है। बजट डेफिसिट कितने तरीके के होते हैं? तीन तरीके के होते हैं। Revenue deficit, okay, primary deficit, point लिख लीजिएगा, और कौन सा होता है आपका फिस्कल डेफिसिट, ठीक है। ये तीन तरीके के आपके जो है इसमें डेफिसिट्स पाए जाते हैं बजट में, ठीक है। अब रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है पहले समझते हैं। When the revenue expenditure of the government is greater than the revenue receipt. अब सिर्फ रेवेन्यू जो है एक्सपेंडिचर की बात कर रहा है और रेवेन्यू रिसिप्ट की बात कर रहा है। जैसे अब अगर हम बात करें कि बजट जो होता है वो आपका दो पार्ट में डिवाइडेड होता है। बजट के दो दो तरीके होते हैं, मतलब दो टाइप्स होते हैं। एक आपका कैपिटल बजट होता है और एक आपका रेवेन्यू बजट होता है।
ठीक है। तो कैपिटल बजट जो होता है वो दो तरीके का होता है आपका, इसमें कैपिटल रिसिप्ट होता है और कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है। और वैसे ही रेवेन्यू बजट जो होता है वो दो तरीके का होता है आपका, रेवेन्यू रिसिप्ट और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो अगर हम बात करें आपके रेवेन्यू डेफिसिट में, तो यहाँ पर यानी कि कहीं ना कहीं बजट के इस पार्ट में क्या पाया जा रहा है, आपका डेफिसिट पाया जा रहा है, यानी रेवेन्यू में क्या हो रहा है, डेफिसिट पाया जा रहा है। तो क्या होगा रेवेन्यू डेफिसिट, यहाँ पर हमारा जो एक्सपेंडिचर है वो ज़्यादा होगा, ग्रेटर होगा आपके रिसिप्ट से, यानी खर्चे ज़्यादा होंगे, यानी हम पेंशन, सैलरीज और जो है डिफेंस पे खर्च कर रहे होंगे और डिफरेंट जो है स्कीम्स जो है चला रहे होंगे, तो ये सारी चीज़ें ज़्यादा हो रही होंगी एज़ कंपेयर टू आपके रिसिप्ट से। रिसिप्ट में क्या आ जाता है आपका टैक्सेस, नॉन टैक्स, ठीक है, आपके इंटरेस्ट पेमेंट जो हो रहा है, नॉन टैक्स रेवेन्यू जिसमें जिसको हम बोलते हैं, फीस एंड फाइन्स, आपको लोन मिल रहा होगा, तो ये सारी चीज़ें जो है एज़ कंपेयर टू आपके एक्सपेंडिचर से कम होती हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं रेवेन्यू डेफिसिट, ठीक है। तो यहाँ पर क्या किया जाता है, it is finance by drawing upon the capital budget. यहाँ पर हम इसको करेक्ट कैसे करते हैं, आपके कैपिटल बजट से इसको हम लोग जो है करेक्ट करते हैं, ठीक है, पॉइंट याद रखिएगा। तो रेवेन्यू जो है डेफिसिट हम कैसे देखते हैं, जब हम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ज़्यादा होता है आपके रेवेन्यू रिसिप्ट से, ठीक है, तो उसको रेवेन्यू डेफिसिट कहा जाता है। अगर हम बात करें बजटरी डेफिसिट की, पॉइंट याद रखिएगा कि बजटरी डेफिसिट क्या होता है, when overall expenditure of the government is greater than आपका ओवरऑल रिसिप्ट। अब ओवरऑल एक्सपेंडिचर क्या है, तो जिसको हम बोलेंगे टोटल एक्सपेंडिचर। टोटल एक्सपेंडिचर क्या होता है, इसमें क्या क्या चीज़ें आपकी इंक्लूडेड होती हैं, तो टोटल एक्सपेंडिचर में आपका जो है revenue expenditure, okay, revenue expenditure और प्लस आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर आता है, ठीक है, ओके, कैपिटल एक्सपेंडिचर। ये क्या होगा आपका, ज़्यादा होगा किससे, ग्रेटर किससे होगा, ये आपके टोटल रिसिप्ट से। टोटल रिसिप्ट में क्या आता है, revenue receipt plus capital receipt, यानी जो पैसा रेवेन्यू से आ रहा होगा यानी टैक्स एंड नॉन टैक्सेस से, और कैपिटल रिसिप्ट में वो रिसिप्ट मतलब वो पैसे जो हम एज कम उससे जो इंटरेस्ट हमें पे किया जा रहा है, हमने किसी यूटी को या फिर फॉरेन गवर्नमेंट को लोन दिया था, उससे जो इंटरेस्ट पेमेंट हो रहा है वो आपका कैपिटल रिसिप्ट में आता है, या फिर आप लोन ले रहे हो बाहर से, ठीक है। तो ये क्या होता है आपका कम होता है, यानी आपका टोटल रिसिप्ट कम हो जाए किससे, आपके टोटल एक्सपेंडिचर से, तो उसको हम लोग बोलते हैं बजटरी डेफिसिट। और बजटरी डेफिसिट को करेक्ट कैसे किया जाता है, या आपके printing of currency and notes, जब हम करेंसी एंड नोट्स को प्रिंट जो करते हैं वो उससे जो डेफिसिट फाइनेंसिंग से इसको हम करेक्ट कर सकते हैं आपके बजटरी डेफिसिट को। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है फिस्कल डेफिसिट क्या होता है। पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि fiscal deficit and primary deficit पूछता है आपके एग्जाम में। तो फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, it is a excess of overall expenditure over the sum of revenue receipt and recoveries of loan, ठीक है। अगर इसको सिंपल टर्म्स में समझ तो जो आपका फिस्कल डेफिसिट होता है, याद रखिएगा इसका फॉर्मूला क्या है, total expenditure minus total revenue. इसमें से क्या एक्सक्लूड कर दिया जाता है, एक्सक्लूडिंग, एक्सक्लूडिंग बोरोइंग, ठीक है, आपका जो बोरोइंग है वो यहाँ से एक्सक्लूड कर दिया जाता है, इसको हम लोग बोलते हैं फिस्कल डेफिसिट। पॉइंट याद रखिएगा कि जब टोटल एक्सपेंडिचर में से टोटल रेवेन्यू को माइनस कर देते हैं और इसमें से एक्सक्लूड कर देते हैं, यानी माइनस हम और क्या कर देते हैं, बोरोइंग को माइनस कर देते हैं, ठीक है। ये क्या बताता है आपके जो फिस्कल डेफिसिट है वो ये बताता है is the excess of government spending over its earning, यानी अर्निंग क्या है सरकार की, कम है, रेवेन्यू कम है और एक्सपेंडिचर सरकार का क्या है, ज़्यादा है। इस चीज़ को ये बताता है कौन, आपका फिस्कल डेफिसिट। तो यानी total expenditure minus total revenue और एक्सक्लूड क्या कर देंगे आपके बोरोइंग्स को एक्सक्लूड कर देते हैं आपके फिस्कल डेफिसिट में। पॉइंट याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है मोनेटाइज डेफिसिट क्या होता है, that part of fiscal deficit which is finance by printing of new currency and notes, that is monetise deficit. यानी एक ऐसा पार्ट फिस्कल डेफिसिट का, जैसे आपने देखा ना टोटल टोटल जो है expenditure minus total revenue minus आपने क्या कर दिया, जो बोरोइंग्स थे उसको माइनस कर दिया यहाँ से, तो हमारा क्या बना, फिस्कल डेफिसिट बना, ठीक है। अब इसको हम जो ये गैप हो रहा है, जो आपका एक्सपेंडिचर जो ज़्यादा हो रहा है, अगर मान लीजिए कि 500 करोड़ का एक्सपेंडिचर और 400 करोड़ ही आपका रेवेन्यू है, ठीक है, आप जबकि उसमें से बोरोइंग्स भी माइनस कर दे रहे हो, तो जो 50 करोड़ का ये जो डिफरेंस आ रहा है इसको हम कैसे जो है फुलफिल करेंगे, इसको कैसे जो है सही करेंगे, तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, प्रिंटिंग ऑफ न्यू करेंसीज को करना स्टार्ट कर देते हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं मोनेटाइज डेफिसिट, ठीक है। यानी that part of fiscal deficit which is finance by printing of new currency, यहाँ पर जो है प्रिंट होने लगती है न्यू करेंसी एंड नोट्स, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आपके मोनेटाइज डेफिसिट कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है when primary when interest payment is deduct from the fiscal deficit. Fiscal deficit का हमने फॉर्मूला देखा, अब उसमें से आप क्या माइनस कर दोगे, आप इंटरेस्ट जो पेमेंट कर रहे हो बाहर के जो तुमने लोन लिए थे उसको, तो वो हमारा क्या बन जाता है, प्राइमरी डेफिसिट। तो हम इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि primary deficit equals to fiscal deficit. Fiscal deficit का आपको फॉर्मूला तो पता ही है, है ना, और क्या माइनस कर देंगे यहाँ से, इंटरेस्ट पेमेंट, इंटरेस्ट पेमेंट इसको हम क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, ठीक है। याद रखिएगा इस पॉइंट को। और क्या लिख सकते हैं इसको, आपके प्राइमरी डेफिसिट को ये भी लिख सकते हैं कि टोटल आप, आपका जो रेवेन्यू है माइनस टोटल एक्सपेंडिचर, ठीक है, या फिर आप जो है total expenditure minus total revenue कर दीजिएगा, total expenditure minus total revenue, exclude क्या कर देंगे आप जो है इंटरेस्ट पेमेंट को ऑन इट्स डेप्ट, ठीक है, interest payment on its डेप्ट, ठीक है। ये भी आपका जो है आपके जो प्राइमरी डेफिसिट है उसका फॉर्मूला है, ठीक है, ओके। तो ये हमारा जो है आपका प्राइमरी डेफिसिट हो गया। तो डिफरेंस क्या है, what is difference between fiscal deficit and primary deficit? तो डिफरेंस जो है याद रखिएगा कि यहाँ पर जो प्राइमरी डेफिसिट होता है वो क्या होता है, डिफरेंस बिटवीन आपके फिस्कल डेफिसिट और इंटरेस्ट पेमेंट, यानी फिस्कल डेफिसिट में से जब हम इंटरेस्ट पेमेंट को क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं, ठीक है, डेफिसिट में से क्या माइनस कर देते हैं आपके इंटरेस्ट पेमेंट को, दैट इज़ व्हाट आपका क्या कहलाएगा, प्राइमरी डेफिसिट, ठीक है। इसको हम क्या कहेंगे, प्राइमरी डेफिसिट कहेंगे, ठीक है। और जबकि आपका फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, excess of total expenditure, total expenditure minus आपका total expenditure minus total revenue minus आपका बोरोइंग, बोरोइंग को हम एक्सक्लूड कर देते हैं, ये आपका बन जाता है क्या, फिस्कल डेफिसिट, ठीक है। तो प्राइमरी डेफिसिट क्या है, it is a total borrowing requirement of the government excluding interest rate, यानी ये आपका टोटल बोरोइंग बताता है कि सरकार को कितना उधार लेना है, कितना उधार का रिक्वायरमेंट है, ज़रूरत है, ठीक है, और बेसिक उधार की ज़रूरत है, और इंटरेस्ट पेमेंट को उसमें से क्या कर देते हैं हम, जब माइनस कर देते हैं तो आपका बन जाता है प्राइमरी डेफिसिट। पर जबकि फिस्कल डेफिसिट में क्या होता है, it indicates the total expenditure required of the government including interest payment. यहाँ पर आपका जो है फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, ये टोटल बोरोइंग्स को बताता है। पूछे, पूछता है पेपर में कि यहाँ पर तो टोटल बोरोइंग रिक्वायरमेंट को बता रहा है, पर इसमें से हम एक्सक्लूड क्या कर दे रहे हैं, इंटरेस्ट पेमेंट को, जबकि आपका फिस्कल डेफिसिट आपके इंडिकेट करता है गवर्नमेंट के टोटल बोरोइंग को, ठीक है। इसमें भी आपकी क्या इंक्लूडेड होता है, इंटरेस्ट पेमेंट इंक्लूडेड होता है। पॉइंट याद रखिएगा, यहाँ पर आपका इंटरेस्ट पेमेंट इंक्लूडेड नहीं होता है, पर यहाँ पर इंटरेस्ट पेमेंट आपका इंक्लूडेड होता है। फॉर्मूला याद रखिएगा कि प्राइमरी डेफिसिट क्या होता है, fiscal deficit minus interest payment, और फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, total expenditure minus total receipt excluding borrowing, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, ओके। तो अगर हम इस पर क्वेश्चन देखें तो रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है, व्हेन जो है revenue expenditure of the government is greater than revenue receipt, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं आपके रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। जबकि फिस्कल एक्सपेंडिचर क्या होता है आपका, जो आपका when overall expenditure of the government is greater than overall overall receipt, तो ये ओवरऑल वाला तो आपका बेसिकली हो जाएगा बजटरी, ठीक है। ओवरऑल वाला तो आपका जो हो जाएगा बजटरी, यानी हम देखते हैं जब ओवरऑल एक्सपेंडिचर जिसमें कि capital expenditure plus revenue expenditure, जब आपका क्या होता है revenue expenditure plus capital expenditure हमेशा किससे ज़्यादा होगा आपके रेवेन्यू रिसिप्ट और प्लस कैपिटल रिसिप्ट से, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं आपके बजटरी डेफिसिट। जबकि हम बात करें कि आपका जब व्हेन इंटरेस्ट पेमेंट डिडक्ट कर देते हैं हम फिस्कल डेफिसिट में से, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं प्राइमरी डेफिसिट, ठीक है। जब हम इंटरेस्ट पेमेंट को किस में, फिस्कल डेफिसिट में से क्या माइनस कर देते थे आपका इंटरेस्ट पेमेंट, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं आपके प्राइमरी डेफिसिट कहते हैं, ठीक है। उसको हम लोग क्या कहते हैं प्राइमरी डेफिसिट, ओके। जबकि हमारा अब बचा आपका फिस्कल डेफिसिट, तो यहाँ पर एक्सेस ऑफ जो है overall expenditure over the sum of revenue receipt and recoveries of loan, ठीक है। यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि ओवरऑल एक्सपेंडिचर जो सरकार का क्या हो जा रहा है, कम। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर इसका जो हो जाएगा करेक्ट आपका बी वाला हो जाएगा, यानी overall expenditure over sum of revenue receipt क्या हो जा रहा है, कम हो जा रहा है। अगर इसका फॉर्मूला देखें तो total expenditure minus total revenue exclude क्या हो जाता है आपका बोरोइंग, ठीक है। ये पॉइंट याद रखिएगा। तो आई थिंक आपको ये वीडियो समझ में आएगा। जुड़े रहिएगा, शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलिएगा। धन्यवाद।